अगर आप भी अपने Realme GT Neo 3T के अंदर kernelsu use करना चाहते हो और आपको प्रोसेस नहीं पता, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही डिटेल शेयर करने वाला हूँ कि क्या कुछ आपको करना होगा ताकि आप kernelsu का यूज कर सको। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करिएगा क्योंकि हर एक छोटे से छोटे डिटेल मैं आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आपको कोई भी कन्फ्यूजन या डाउट ना रहे। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और अच्छा लगता है तो लाइक, Subscribe और शेयर जरूर करें। यहाँ पे कुछ कंडीशन आपके लिए अप्लाई होती है अगर आप kernelsu use करना चाहते हो तो। पहला ये कि आप जो रोम यूज कर रहे हो अपने GT Neo 3T के अंदर, वो kernelsu का सपोर्टेड होना चाहिए। और आप सोचोगे भाई ये पता कैसे चलेगा, तो जहाँ से आप रोम डाउनलोड कर रहे हो, जिस रिव्यू से देख रहे हो, निकाल रहे हो या फिर टेलीग्राम वगैरह से, वहाँ पे मेंशन रहेगा या बताया जाएगा कि ये रोम आपका सपोर्टेड है या नहीं। अगर सपोर्टेड है तो जो मेथड मैं बताऊँगा वो आपको फॉलो करना है। सबसे पहले एक फाइल डाउनलोड कर लेना है जो कि kernelsu का होगा, जिप फॉर्मेट, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है जो मिल जाएगा या मेरे एंड्रॉइड डॉट कॉम पे। वहाँ से निकाल लेने के बाद आप जो भी OS use कर रहे हो उसे सिंपल आपको जो ऑफ कर देना है। और हाँ, यहाँ पे आपका डेटा वगैरह वाइप नहीं होता तो टेंशन मत लेना, लेकिन आप कुछ उल्टा सुल्टा कर देते हो kernelsu use करने के बाद, बाद में तो जा सकता है, बट ऐसे आपका कुछ भी दिक्कत नहीं आएगा। तो आप सिंपल ऑफ कर दो या फिर आपका एडवांस रिकवरी ऑप्शन है तो यहाँ से आप डायरेक्ट रिकवरी में जा सकते हो। बट मैं आपको जो नॉर्मल तरीका बताता हूँ ताकि आपका ऑप्शन ना हो तो भी आप ऑन कर पाओ। तो यहाँ पे ऑफ हो गया। अब सबसे पहले फास्ट बूट लोगो ऑन कर लेंगे, जिसके लिए power button and volume down को लॉन्ग प्रेस करेंगे। वाइब्रेट होते ही पावर बटन को हम यहाँ पे लिफ्ट कर देंगे। यहाँ पे फास्ट बूट आ चुका। अब वॉल्यूम डाउन का यूज करेंगे जहाँ पे ऑप्शन चेंज होगा और रिकवरी मोड आएगा। अब यहाँ पे हम पावर बटन को प्रेस कर देंगे, जिससे आपके फ़ोन का जो टी डब्ल्यू आर पी है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो रिकवरी आ चुका है। अगर आप इसके जगह पे कोई A D B side load वाला रिकवरी यूज कर रहे हो तो आप उसी मेथड से ट्राई करना फ्लैश करने की, अगर नहीं होता तो आप यहाँ पे टी डब्ल्यू आर पी अपने फ़ोन में डाल लेना। और कैसे डालना है उसका वीडियो आपको मिल जाएगा मेरे Realme GT Neo 3T के प्लेलिस्ट में। अब सिंपल इंस्टॉल पे आना है, जिप फाइल को सिलेक्ट करना है और अब स्वाइप कर देना है। यहाँ पे हमारे मेंटेनर का नेम भी देखने को मिलता है जो कि अभिषेक है, जिन्होंने इसे जो बनाया है। अब यहाँ पे ये फ्लैश हो चुका। अब नॉर्मल आप चाहो तो यहाँ पे वाइप कर सकते हो या फिर डायरेक्ट है जो सिस्टम रिबूट। अब यहाँ पे फ़ोन के ऑन हो जाने के बाद आपको अनलॉक करना है। अनलॉक हो जाने के बाद आपको आना है फाइल के अंदर और उसके बाद इंटरनल पे, और जो फाइल एक मैंने दिया ना kernelsu का जो कि रिलीज वर्जन है, इसे आपको सिंपल इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन के अंदर, जो कि एक APK है। इसे ओपन करते ही आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि ये वर्किंग में है और यहाँ पे सारी चीज़ें दिखाई देगा कि आपने कितना मॉड्यूल डाल रखा है या फिर नहीं। तो अगर डाल रखे हो तो यहाँ पे दिख जाएगा, नहीं तो नहीं। और यहाँ पे आपका कर्नल का पूरा डिटेल वगैरह है जो दिखाई देगा और बाकी अदर चीज़ है जो कि आप देख सकते हो लिनक्स वगैरह है। और यहाँ पे आपको सपोर्ट डिटेल दिखाई देगा और यहाँ पे आपको सुपर यूजर अकाउंट दिखाई देगा, जहाँ पे आप किसी एप्लीकेशन को परमिशन दे सकते हो root वाला या फिर डिनाई वगैरह है जो यहाँ से आप कर सकते हो। वापस यहाँ पे रिफ्रेश का, शो सिस्टम ऐप का, और यहाँ पे जो ऑप्शन आपको मिलता है वो है इंस्टॉल का।
जो कि magisk टाइप का जो मॉड्यूल आप इंस्टॉल करते हो ना, उसी तरीके से यहाँ पे मॉड्यूल इंस्टॉल करने का ऑप्शन है। तो अगर आपका कोई भी kernelsu supported मॉड्यूल है तो सिंपल इंस्टॉल पे जाके अपने इंटरनल को ब्राउज कर सकते हो सेम एज magisk, और उसके बाद आप उसे इंस्टॉल कर सकते हो। वो इंस्टॉल हो जाएगा और यहाँ पे लिस्ट शो होने लग जाएगा, जैसे कि आपको magisk के अंदर देखने को मिलता है। तो बिल्कुल ही सिंपल सा तरीका था यहाँ पे kernelsu को एक्टिवेट करने का। जिप फाइल डालना है, APK डालना है और आपका काम हो गया। बस मॉड्यूल के लिए यहाँ पे आके इंस्टॉल करते जाना है वन बाई वन, और यहाँ पे आपको ये इसका छोटा सा सेटिंग देखने को मिल जाता है। तो आप बताना कि कोई भी कन्फ्यूजन या डाउट तो नहीं है आपके मन के अंदर। और जब भी इस APK का कोई लेटेस्ट वर्जन आएगा तो वो यहाँ पे शो करेगा, जिस पे आप टैप करके इसका लेटेस्ट APK आप डाउनलोड भी है जो कर सकते हो कुछ इस तरीके से। तो भाई सारे अपडेट आपको यहीं पे देखने को मिल जाते हैं। तो काफ़ी इजी और सिंपल सा है यहाँ पे, जिसके लिए आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है और काफ़ी इजी भी पड़ता है magisk के कंपैरिजन में। बट जितना ज़्यादा magisk में अभी मॉड्यूल अवेलेबल है ना, उतना तो यहाँ पे नहीं है, बट आने वाले टाइम हमें देखने को मिल सकता है। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata, और आगे पता है ना, बाय बाय।